Hello friends, welcome to nursing study. आज की वीडियो में हम बात करेंगे common disorder of the circulatory system. तो हमारा जो टॉपिक रहेगा सर्कुलेटरी सिस्टम पर रहने वाला है आज का, और सर्कुलेटरी सिस्टम में क्या-क्या डिजीज़ कंडीशंस कोज होती हैं वो डिस्कस करेंगे हम इसमें। तो सर्कुलेटरी सिस्टम है क्या, यानी कि हमारा हार्ट। हार्ट का काम क्या होता है? ब्लड को पंप करना और सर्कुलेट करना, यानी कि तो कॉमन डिजीज़, तो उससे रिलेटेड क्या-क्या कॉमन डिजीज़ हो सकती हैं अगर हमारा हार्ट जो है प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा है, ब्लड सर्कुलेट नहीं कर पा रहा है, ब्लड को पंप नहीं कर पा रहा है, तो क्या-क्या डिजीज़ कंडीशंस हो सकती हैं हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर। तो टॉपिक स्टार्ट करने से पहले कुछ बेसिक चीज़ें जो हैं वो हम जान लेते हैं जो हमारे रिलेटेड है सर्कुलेटरी सिस्टम से। तो सबसे पहले हम जानते हैं ब्लड के बारे में। तो यहाँ पर सर्कुलेटरी सिस्टम यानी कि हमारा हार्ट से रिलेटेड है, और हार्ट का क्या काम होता है? ब्लड को पंप करना। और हमारे ब्लड में क्या-क्या प्रेजेंट होता है, तो हमारे ब्लड में रेड ब्लड सेल प्रेजेंट होते हैं, वाइट ब्लड सेल प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, white blood cell and platelets present होती हैं, और प्लाज्मा, इन सब चीज़ों से मिलकर के बनता है हमारा ब्लड। तो ये कुछ बेसिक चीज़ हैं। और एक चीज़ हम इसमें हम जानते हैं, सर्कुलेटरी सिस्टम कैसे वर्क करेगा, यानी कि हार्ट जब ब्लड को पंप करता है तो वो बॉडी में कैसे सर्कुलेट होगा, बॉडी में कैसे पहुंचेगा, तो ये पहुंचता है हमारे वेन्स और आर्टरी के थ्रू। तो यहाँ पर लिखा हुआ है your heart pump blood through blood vessels, यानी कि हमारे हार्ट से जुड़ी होती हैं, ब्लड वेजल्स से जुड़ी होती हैं, और जब हमारा हार्ट जो है वो पंप करता है, ब्लड को पंप करता है, ब्लड को फ्लो करता है, तो इन ब्लड वेजल के थ्रू जो है वो ब्लड जो है सर्कुलेट होता है। इसमें आती हैं आर्टरीज। आर्टरी क्या काम करती हैं? Arteries carry oxygenated blood away from the heart to the rest of the body, यानी कि आर्टरीज का इंपॉर्टेंट काम होता है। ये क्या करती हैं, जब ब्लड जो है हार्ट से पंप होता है तो ये आर्टरीज उस oxygenated blood, oxygenated blood means जो ब्लड में जब ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है, ये हार्ट से लेकर के हमारे रेस्ट ऑफ the body यानी कि हमारी पूरी बॉडी में इस ब्लड को पहुंचाने का काम करती हैं आर्टरीज। देन आता है वेन्स। वेन्स का क्या काम होता है? Veins take blood back to the heart. अब यहाँ पर वेन्स का क्या काम होता है, जो ब्लड होता है जिसमें ऑक्सीजन प्रेजेंट नहीं होती है उसको दोबारा हार्ट तक पहुँचाने का काम करता है। और आता है इसमें capillaries. Capillaries are the small tubes that connect the arteries and vein together. और कैपिलरीज जो होती हैं वो आर्टरीज और वेन्स दोनों से कनेक्टेड होती हैं। ये स्मॉल ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जो आर्टरीज और वेन दोनों से कनेक्टेड होती हैं। अब हम बात करते हैं डिजीज़ कंडीशन की।
तो जैसे कि हमने जाना है क्या क्या सर्कुलेटरी सिस्टम के अंडर आता है, ठीक है, ब्लड के बारे में भी जाना है हमने और उससे रिलेटेड आर्टरीज, वेन्स और कैपिलरीज के बारे में भी जाना है। तो अगर इन चीज़ों में कहीं पर भी कुछ भी डिफ़िकल्टीज आती हैं या फिर हार्ट जो है वो ब्लड पंप नहीं कर पा रहा है, आर्टरीज या वेन में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, तो क्या क्या डिजीज़ कंडीशंस जो हैं वो आ सकती है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के अंडर। तो सबसे पहले डिजीज़ कंडीशन आती है इसमें आर्टेरियोस्क्लेरोसिस, यानी कि इसमें क्या होगा, ये एक डिजीज़ कंडीशन का नाम है यहाँ पर arteriosclerosis, hypertension, peripheral vascular disease या फिर एंजिना पेक्टोरिस, ये सारी क्या डिजीज़ कंडीशंस हैं, आगे भी और भी होंगी। तो इसमें क्या होता है, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस में wall of the arteries become thick and harden, यानी कि जो वॉल होती हैं आर्टरीज़ की, आर्टरीज़ हमने अभी पढ़ा है, आर्टरीज़ क्या होती हैं, जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड पहुंचाती हैं हमारे बॉडी को। तो आर्टरीज़ की जो वॉल होती है वो बहुत ही थिक हो जाती है और हार्ड हो जाती है, जिसकी वजह से ब्लड का फ्लो जो है वो नहीं हो पाता है और पेशेंट को हार्ट स्क्लेरोसिस की डिजीज़ कंडीशन हो जाती है। नेक्स्ट आता है हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन की कंडीशन कब आती है, जब हाई ब्लड प्रेशर हो जाता है। हाई ब्लड प्रेशर कब होगा, जब नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है, वन ट्वेंटी बाई एटी होता है। अगर वन ट्वेंटी बाई एटी से ज़्यादा हो जाता है तो हाई ब्लड प्रेशर की कंडीशन पेशेंट को कोज हो जाती है। नेक्स्ट आता है peripheral vascular disease, decrease in the flow of blood to the extremities and brain. Peripheral vascular disease में क्या होगा, इसमें ब्लड का जो फ्लो होता है, जितना नॉर्मल ब्लड का फ्लो होना चाहिए बॉडी तक पहुंचने में, यानी कि वेन्स में जितना ब्लड का फ्लो होना चाहिए उतना नहीं हो पाता है, यानी कि हमारे ब्रेन या फिर हमारे बॉडी को उतना ब्लड फ्लो यानी कि ऑक्सीजन नहीं मिल पाती है, तो इस वजह से पेरिफेरल वेस्कुलर डिजीज़ जो है वो पेशेंट को कोज हो जाती है। एंजिना पेक्टोरिस में क्या होता है, पेशेंट को चेस्ट में पेन होने लग जाता है। आ, उसके बाद आता है वेरिकोज वेन्स। वेरिकोज वेन्स जो है हमारी लेग्स में प्रेजेंट होती हैं, enlarge twisted vein usually in legs. तो वेरिकोज वेन में क्या हो जाती है, वेन्स जो है वो इनलार्ज हो जाती हैं, यानी कि आप अपने देखेंगे वेन जो लेग्स में वेन्स होती हैं बहुत ही पतली होती हैं, इनविजिबल होती हैं, लेकिन जब वेरिकोज वेन डिजीज़ कंडीशन होती है वो भी इनलार्ज होती हैं, वो बाहर से भी दिखाई देती हैं और ट्विस्टेड भी हो जाती हैं। और ज़्यादातर मोस्टली ये जो डिजीज़ कंडीशन है वो नर्सेज को कोज होती हैं। और नेक्स्ट आता है इसमें congestive heart failure, circulatory congestion caused by the weak pumping of the heart muscle. तो यहाँ पर कंजस्टिव हार्ट फेलियर कब हो सकता है, जब जो हमारा हार्ट की जो मसल्स होती हैं वो पंप नहीं कर पाती हैं, यानी कि बहुत ही वीक मसल्स जो है हार्ट की जो मसल्स हैं वो वीक हो जाती हैं, इसकी वजह से कंजस्टिव हार्ट फेलियर हो जाता है, क्योंकि मसल वीक होने की वजह से वो ब्लड को जो है वो पंप नहीं कर पाती है, और अगर ब्लड पंप नहीं करेगी, ये ब्लड बॉडी को नहीं मिलेगा तो बॉडी को ऑक्सीजन नहीं मिलती है। नेक्स्ट आता है मायोकार्डियल इन्फेक्शन, यानी कि एम आई भी हम इसे शॉर्ट में बोलते हैं। इसमें क्या होगा, heart attack due to the blockage of the coronary arteries, यानी कि इसमें क्या होता है, हार्ट अटैक की कंडीशन जो है वो पेशेंट को कोज होती है, क्योंकि जो कोरोनरी आर्टरीज हो जा होती हैं वो ब्लॉकेज हो जाती है। उनमें अगर आर्टरीज ब्लॉक हो जाएंगी तो ब्लड नहीं पहुंचेगा, ब्लड नहीं मिलेगा, यानी कि ऑक्सीजन बॉडी को नहीं मिलेगी, ऑक्सीजन नहीं मिलेगी, न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे, तो क्या होगा, हार्ट अटैक की कंडीशन की वजह से ब्लॉकेज हो जाएगी आर्टरीज में और जो है ऑक्सीजन या फिर जो न्यूट्रिएंट्स बॉडी को चाहिए वो नहीं मिल पाते हैं। नेक्स्ट आता है एनीमिया। एनीमिया यानी कि low red blood cell counts, यानी कि जो हमारे ब्लड के अंदर रेड ब्लड सेल होते हैं। जब ये अभी हमने जो स्टार्टिंग में वीडियोस देखी थी, हमारे ब्लड में क्या क्या प्रेजेंट होता है, red blood cell, white blood cell, platelets, ठीक है, और प्लाज्मा प्रेजेंट होते हैं। तो अनीमिया की कंडीशन कब होगी, जब ब्लड के अंदर रेड ब्लड सेल जो है वो कम हो जाते हैं। थ्रम्बस यानी कि ब्लड क्लोट। फेलबाइटिस क्या होगा, इन्फ्लामेशन ऑफ वेन। फेलबाइटिस जो है वेन में जब इन्फ्लामेशन हो जाती है। उसके बाद लास्ट आता है हमारा atherosclerosis, fatty deposit on the wall of the artery that reduce the blood flow. Atherosclerosis कब होगी, जब फैटी यानी कि कुछ फैट जो है वो डिपॉजिट हो जाता है आर्टरीज के अंदर, जिसकी वजह से क्या होगा, जो ब्लड का फ्लो है वो कम हो जाता है, यानी कि एक तरह से आर्टरीज में कुछ जो है डिपॉजिट जैसे कि फैट है वो अगर उस ट्यूब में जम जाता है तो उसकी वजह से जो ब्लड है, जो सही मात्रा में ब्लड जाना चाहिए वो नहीं जा पाता है, आगे ब्लड फ्लो नहीं हो पाता है, तो उसकी वजह से एथेरोस्क्लेरोसिस की कंडीशन होती है, यानी कि ब्लड अगर सही से नहीं मिलेगा बॉडी को तो बॉडी जो है वो आगे सर्वाइव नहीं कर पाती है। तो ये कुछ Commen Disease Condition है जो कि रिलेटेड है हमारे आर्टरी सर्कुलेटरी सिस्टम से। तो आपका एम एस एन वन या फिर टू में ये डिजीज़ कंडीशंस होंगी सर्कुलेटरी सिस्टम से। फर्स्ट ईयर में आप सर्कुलेटरी सिस्टम आप पढ़ते हैं और सेकंड ईयर में आप इसकी डिजीज़ कंडीशंस पढ़ते हैं। तो आपसे अगर सर्कुलेटरी सिस्टम से डिजीज़ कंडीशंस आ जाती हैं, क्या क्या डिजीज़ कंडीशन होती हैं, तो ये सारी आप उसमें लिख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। Thank you for watching.